देश, दुनिया, खेल, इंटरटेनमेंट और मौसम से संबंधित 14 दिसंबर के ताज़ा समाचार। देश, शीतकालीन सत्र में जब से भारत चीन तनाव का मुद्दा उठाया गया है, विपक्ष और सरकार के बीच में तकरार बढ़ गई है। मंगलवार को इस मामले में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने सरकार की तरफ से विस्तृत बयान तो जारी कर दिया, लेकिन विपक्ष अभी भी इससे संतुष्ट नहीं है। विपक्ष की आगे की रणनीति तय करने के लिए कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने विपक्षी दलों की एक बैठक बुलाई है। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और पार्टी सांसद सोनिया गांधी के अलावा अधीर रंजन चौधरी ने संसद हमले के शहीदों को श्रद्धांजलि दी। उपराष्ट्रपति और राज्यसभा चेयरमैन जगदीप धनखड़, लोकसभा स्पीकर ओम बिरला, पीएम मोदी के अलावा कई अन्य नेताओं ने भी शहीदों को श्रद्धांजलि दी। एनसीपी अध्यक्ष शरद पवार को जान से मारने की धमकी मिली है। शरद पवार के ओक स्थित आवास पर एक अज्ञात व्यक्ति ने फोन किया और उन्हें जान से मारने की धमकी दी। अज्ञात व्यक्ति के खिलाफ मामला दर्ज किया गया है। अरुणाचल प्रदेश में वास्तविक नियंत्रण रेखा एलएसी पर भारत और चीन के सैनिकों के बीच संघर्ष देखने को मिला है। इसमें दोनों पक्षों के कई सैनिक घायल हो गए। भारतीय सेना की ओर से किसी भी उल्लंघन को रोकने के लिए लड़ाकू विमानों को तैनात करना पड़ा। केंद्र की मोदी सरकार ने 15 साल से अधिक पुरानी गाड़ियों के लिए एक बड़ा फैसला किया है। अब सरकारी कर्मचारी 15 साल से अधिक पुरानी गाड़ी को यूज नहीं कर पाएंगे। वित्त मंत्रालय ने सभी विभागों को यह आदेश दिया है कि जो वाहन 15 साल के अधिक पुराने हैं और अब सर्विसिंग के लायक नहीं है, इस तरह के सभी वाहनों को कबाड़ में बदल दिया जाए। दुनिया। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने मंगलवार को समान सेक्स और अंतर्जातीय विवाह की रक्षा के लिए कानून पर हस्ताक्षर कर दिए। उन्होंने ट्वीट किया कि आज एक अच्छा दिन है। आज अमेरिका समानता की ओर एक और कदम बढ़ा रहा है। यह कदम स्वतंत्रता और न्याय की ओर न केवल कुछ लोगों के लिए, बल्कि सभी के लिए है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक नया अमेरिकी कानून समान लिंग वाले जोड़ों के लिए संघीय सुरक्षा को सुनिश्चित करता है, जिसके लिए सरकार और सभी राज्यों में विवाह को मान्यता देना आवश्यक होगा। खेल। भारत बांग्लादेश के बीच दो टेस्ट की सीरीज 14 दिसंबर से शुरू हो रही है। दोनों मुकाबले वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के हिसाब से भारत के लिए बहुत अहम है। टीम इंडिया वनडे सीरीज में दो के मुकाबले एक से हुई हार का बदला टेस्ट सीरीज जीतकर बांग्लादेश से लेना चाहेगी। फीफा वर्ल्ड कप 2022 के पहले सेमीफाइनल में अर्जेंटीना ने क्रोएशिया को तीन के मुकाबले शून्य गोल से हराकर फाइनल में अपना मुकाम पक्का कर लिया। वहीं दूसरे सेमीफाइनल में आज रात यानी कि 15 तारीख की सुबह साढ़े बारह बजे पुर्तगाल को हराने वाली मोरक्को का मुकाबला फ्रांस से होगा। इंटरटेनमेंट। 12 दिसंबर को पठान फिल्म का पहला गाना रिलीज हुआ, जहां एक तरफ दर्शक इस पर अपनी अच्छी प्रतिक्रिया दे रहे हैं, वहीं कुछ लोग इस संबंध में अपनी नकारात्मक टिप्पणियां भी कर रहे हैं।
इसी क्रम में दी कश्मीर फाइल्स के निर्देशक विवेक अग्निहोत्री ने इंग्लिश में किए ट्वीट में कहा कि पहले इंस्टा रील्स बॉलीवुड गानों की घटिया कॉपी लगती थी, अब बॉलीवुड गाने इंस्टा रील्स की घटिया कॉपी लगते हैं। इस पर जहां उनके चाहने वालों ने इसका समर्थन किया, वहीं दूसरी ओर अन्य लोगों ने उनको तीखे जवाब दिए। सचिन पवार नामक एक यूजर ने उनके पुराने ट्वीट जिसमें उन्होंने बॉलीवुड शाहरुख खान की जबरदस्त तारीफ की थी, को शेयर करते हुए विवेक अग्निहोत्री से सवाल किया किया कि वफादारी के बारे में सुना है? मुझे लगता है आपने नहीं सुना है। आप स्पष्ट रूप से किसी के प्रति या किसी भी चीज के प्रति वफादार नहीं हो सकते हैं। जिस बॉलीवुड को सर पर बिठाया, आज उसे गाली। सुप्रीम कोर्ट ने पोर्न वीडियो मामले में nodal cyber police station Bandra में दर्ज कई एफआईआर में राज कुंद्रा और अन्य सह आरोपियों को अग्रिम जमानत दी। जस्टिस के एम जोसेफ और जस्टिस बीवी नागरत्ना की पीठ ने इस बात को ध्यान में रखते हुए कि महाराष्ट्र राज्य ने याचिकाकर्ता द्वारा दायर अग्रिम जमानत के आवेदन का विरोध नहीं किया, इसलिए आवेदन को अनुमति दी। मौसम। मौसम विभाग का कहना है कि उड़ीसा, छत्तीसगढ़, राजस्थान, दिल्ली, दक्षिण तेलंगाना, उत्तर प्रदेश, पंजाब, पश्चिमी हिमालय, हरियाणा, केरल और आंध्र प्रदेश में धुंध बढ़ेगी और बादल छाए रहेंगे। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।